तो आज का ये वीडियो किसी प्रो फैशन ब्लॉगर या content creator के लिए नहीं जलमन आज का ये वीडियो किसी style influencer के लिए देखो ये वीडियो उन सब लोगों के लिए ये वीडियो उन सब जन्यों के लिएग 근데 को भई style और fashion से डर लगता है या फिर style और fashion से कुछ ज़्यादा लेना देना है अब अगर आप एक ऐसे इंसान हो अगर आप एक ऐसे लड़के हो जिसको style और fashion से परशानी होती है style और fashion मेंने फूजन होता है तो यह वीडियो आपके बहुत काम आने वाली है इस वीडियो के स्टाइल टूल आपको अपना बहतर बनने में काफी मदद करेगी इस वीडियो के style टिप्स आपको अपने को सुधारने में काफी मदद देगी अगर आपने मेरे पहले के वीडियो देखें पहले कि डेर्ट सो या 200 वीडियो इस चैनल हिंदी चैनल पर फिर 500 से जादा वीडियो indwatch पे देखे तो आपको पता होगा मेरा style और मेरा taste कैसा है मेरा honeymoon कैसा है मेरे सऱीन सेंज कंसा है लेकिन अगर आपने मेरे पहले कोई भी video's देखें अगर आपको मेरे बार मिया मेरे manufacture नहीं में पता नहीं मेरा ना है मैं गोड़ अचार जलूमिन यह है मैं से सेंशल सिंधी लेट्स रोल ले इंटरो तो इससे पहले कि मैं ये वीडियो स्टार्ट कुरूँ इससे पहले कि मैं आपको तीन या चार कमार स्टाइल और फैशन के टिप्स बताऊ टीन या चार निए आठ प्रैक्टिकल Sions फैसन के ट्यप्स बताव आप सोच रहे कि भए मेरी क्यों सुननी ये बन्दा है कोवन कि क्यों सुननी आपका problem आपका question है वो काफी जाया आपका inquiry काफी जाया जे आप सही सौच रहे कि मेरी क्यों सुननी मेरी बात के मानन वेल, देखो, तीन कारण है, एक, मैं आपके प्रोब्लम को प्राक्टिकली समझता हूँ, दूसरी बात, मैंने अपने आपको इस प्रोसस में ट्रांस्वर्म किया है, मैं पहले कुछ ऐसा इसा दिखता था, मैं इस प्रोसस से अपने आपको इवाल, अपने आपको चेंज करक इस तूड is the Indian Alpha M, एगी जासान देखता ऑगी आपको इसा अपने यह लिगा आपको इस निया इसि अरिस तूड प्रोसस एक अर्षरिमाजिद के निया के आपको इन कि आपको इसा मैंने इस मैंने आपको इस मैंने निकिल थे बहूव एंभाम थे और बहुत सार अइसे कमा हस्तियां थी जिसमें से हमारा चैनल हमारे इंग्लिश और हिंदी चैनल लाइफस्टाल काटेगरी में आउने हुआ था और यह रहा हमारा आर्टिकल विच सेज्टाइब है और मैंक इस प्रसेस में अपने आपको ढाला है अपने आपको इन्वाल्फ किया कि भई मैं ऐसा था बिकार साजीब सा और यह प्रोग्रेस अंट्रांस वाइसल्फ इंटो बिइंग सम्थिंग अब देख अब इस वीडियो का यह पॉइंट निया यह मतलब निया कि मैं अपनी बढ़ाई अपने मूझ से खुद करो विगाज आ इन्टाइब अनितिंग प्रूव लेकिन पूरा विडियो देखने के बाद भी आपको लगे कि आपका टाइम वेस्ट हो गया आपको कुछ नया सेखने को मुला नहीं तो फिर आप कोमेंमे लिख को पूरा टाइम वेस्ट कर दिया कुछ लिखने को मुलानी इस इस अ स्टूपिड यारन दिखो कॉमेंट में फिर में बोलूगा कि भाई माफ कर दो मुझे क्योंकि मैंने अपकर टाइम वेस्ट कैब अगर आपने वीडियो पूर एंट तक देखा इट विल बी वेरी वेल बहुत यूर ठीक है ब्रेडी चलो फिर चुरू करते हैं पहला टिप प्राइड़ गुड लुकिंग जैंस आटेर अस्पाइरिंग लोगों के लिए कि भाई फिट की पहचान करना सीखो एक अच्छे फिट की समझ और एक अच्छे फिट की पहचान करना सीखो यूर मैं इस टॉपिक मैं इस पॉइंट के बारे में पिछले पाथ साल से बात कर अगर आप 2 साइज बड़ा पैन होगे, 2 साइज ज्यादा चोटा पैन होगे तो आप कुछ भी अच्छा नहीं दिखने वाले सिलेए प्लीज एक प्रॉपर फिट का इंपॉर्टन्स संझो एक बड़ा एजी सा कॉंसेप्ट है कॉल्ड किस के आई ट्रिपल अब मैं इस कॉंसेप्ट के बार में अपने व्लॉग में भी बात किया था पिछले वाले वीडियो में अगर आपने देखाने तो चेक करो बड़ देखाने तो स्टूपड चीज़े एसलिम रखो सीज़े सिंपल रखो ताकि वह स्टाइल मेरे ऐसें मेरे और आपका पैसा वेस्ट ना कीपिट सिंपल स्टूपड अब जो भी में अचेंशन के वीडियो देखते उनको पता है कि मैं इस एक बार में कितना पालो मैं इस एक पीछे कितना सब्सक्राइब एक देन गोरो टीमेशन काम अगर वेबसाइट लाइब हो गया तो आप अभी खरीच सकते है अगर वेबसाइट लाइब नहीं हो है तो दो अक्टोबर को एबसाइब लाइब अपड़ आप चाहो तो आपके लिए यए धी बेस्ट फिटिंग वीनेक टीश पहनी थी, कैसा अजीब सा लगता था, कैसा अजीब सा दिखता था, and then, you see a different photo where I'm wearing the right fit. Obviously, T-shirt यहां पर TMB Basics का है, कपड़ा अलाग है, कपड़ा अच्छा है, slim fit है, बहुत कुछ है, लेकिन बस fit में इतना फारख हो गया, कि भाई, मेरी पूरी लुक बदल गई. The same concept applied to our beloved editor as well, अगर आप देखोगे, तो यह गौर्फ का ट्रांस्वेशन वीडियो था, उसमें उन्होंने का फे धिला डाला गंजी पहना था, उनका लुक कुछ ऐसा अजीब सा था, अभी हमने बस एक ही बेसिक सा चेंज किया उनमें, हमने उनका है स्टाइल चेंज करेंगे, और हमने उनको एक काला रंग का TMB Basics Slip Fit T-Shirt पहना दिया, and that's how it just changed his look quite instantly, please fit का मैं तो समझो, please fit का इंपोर्टन्स जानो, यार मैं हमेशा से small या medium size का इंसान था, मेरा frame small या medium size में fit होता था, लेकिन मुझे इस बात की समझ, 21 या 22 साल बात आई, जब मैंने काफी style और fashion में research कर चुगा था, ये गल्ती आप मत करो, ये गल्ती आप अपने life में कभी भी मत करो, style और fashion का सबसे basic, सबसे पहला concept चमझो, fit का importance ध्यान से जानो, चलो, आगे बढ़ते हैं, beginner style tip number 2, अगर आप बहुती नहीं हो style और fashion में, वो है कि भई, basic चीजों में, classic चीजों में, minimal चीजों में थोड़ा invest करना सीखो, या थोड़ा invest जादा करो, क्यों क्यों क्यार हमारा पैसा important है, हम जाके मेहनत करके पैसा कमाते हैं, हम नहीं चाहेंगा कि हम पैसा किसी, ऐसे फाल तो चीज में खरिश करें, जो आज ट्रेंड में है, और कल ट्रेंड से निकल जा, अब मुझे basic classic style पसंद है, क्योंकि यह मेरा style है, यह मेरा attitude है, यह मेरा personality है, यह मेरा vibe है, कि भई, मैं basic classic चीज़े पैनूंगा, अगर मैं टी-शिर्ट ले रहा हूँ, 600 रुपे की, तो वो टी-शिर्ट में ध्यान रहे कि मैं हर जगा पैन पाहूं, और वो टी-शिर्ट हमेशा style मेर है, अट-लीस्ट एक डिर साल तो style मेर है, और basic v-necks, basic crew necks, और t-shirts, other kind of style saples, जो हमेशा से ही style में रहेंगी, अब अगर आप अब भी convinced नहीं होगे, भई, मुझे basic t-shirts लेनी से हैं, अब तो basic t-shirts के लावा और basic style चीज़ें क्या हो सकती हैं, वेल, आपका एक crisp white shirt, आपके medium wash jeans, dark blue jeans, black jeans, black pant, charcoal gray pant, navy pant, navy suit, charcoal suit, check shirts, sweaters, and all these basic things, बड़े basic formal thing होगे, जिनका fit आपके body से एकदम tailored है, जिनका fit आपके शरीर के ले एकदम perfect है, those are the exact things I want you to invest your money in, आपकी umar 16-18 कितने की भी हो, मैं आपको एक लड़के की तरह नहीं देखना चाहता है, मैं आपको एक actual genuine man की तरह देखना चाहता है, अगर आपको अपने style को dress up करना है, अगर आपको अपने 18 साल की umar को man up करना है, तो आपको अपना outer experience, outer presentation थोड़ा बदलना पड़ेगा, आपने वो जो फटीवी jeans और tank top का fashion बना रखा है, उसे प्लीज निकाल फेकना पड़ेगा, क्योंगी तेखो, ठीक, इसी कारण style and hack number 3 भी बहुत important है, अपना एक style uniform बनाओ, अपना खुद का एक personal style टेस्ट बनाओ, क्यों, क्योंकि इससे आपका time बचेगा, और इससे आपके दिमाग का जो important हिस्सा है, वो किसी अच्छे productive काम पर ज्यादा फोकस रहेगा, मैं में चाहूंगा कि आप सुबह उटके आदा घंटा सोचे कि भी मैं क्या पहना हो, मैं चाहूंगा एक रात पहले डिसाइड कर ले आप क्या पहनने वाले हो कर और और आप एक खुद का style uniform बना लो कि मेरी personality ऐसी है, मेरा फिजीक ऐसा है, तो मैं ऐसे style को कारी खरोंगा, अगर आप देखियो सहरतकाल राको आभिनो महाजन को या फिर इवन शितिच शेरावच फ्रम आइन मैं लाइफ से ले आप दिस्टिंक्टिव स्टाइल हमारे चारों में से किसी का भी style सेम नहीं है, लेकिन सबका खुद का एक style uniform है, एक बार आपको पता चल गया कि मुझ में क्या अच्छा लगता है मुझे effortlessly क्या पहनना पसंद है मैं effortlessly confident ज्यादा किसमें लगता हूँ फिर आपको दो बार यह सोच नहीं पड़ेगा कि मैं यह पहनू की नहीं पहनू आपके पास बस वही चीजे होंगे वाद्रॉब में जो आपको पसंद है आप चाहो तो वह पैंट लो या फिर शर्ट लो या टीशिट लो या सूट लो आप कुछ भी पहन होगे आप पे वह अच्छा लगने वाला आप सूपर confident फील करने वाले हो मेरे लिए भाई टीशिट्स इफ आम दूइं सम्टिं काजवल अभी नेक औ स्टाइल विनिफॉर्ब्स कि मुझे सोचना है पड़ता मुझे जारा टाइम वेस्ट निकारना बड़ता कि मैं आज क्या पहलूंगा कल क्या पढ़ना मुझे बहुत सारे काम है और I don't want my style and fashion to hinder my progress style or fashion एक टूल है एक जरिया है to help you ease out your life to help you reach your goals इसको एक टूल की तरह now and just make it very effortlessly a part of your lifestyle does that make sense anyway अगला टिप अगला फैशन है टिप नंबर चाई या फैशन हाक नंबर चार जूते पे अच्छे टिकाव जूते पे थोड़ा पैसा इनिवस्ट करो क्यों क्योंकि जूते काफे टाइम तक चलते हैं अगर आपने अच्छा जूता खरीदा तो वह आपके फॉर्मल शूज में लोफर होंगे प्यारे से बहुत अच्छे लोफर आ रहें आज कल ड्राइविंग मॉक्स होगे फिर आपके पैनी लोफर होगे मॉंक्ष्राप्स होगे ऑक्सफर्ट होगे बूट्स होगे इस अगर मेरे पास ऐसे कुछ जूते हैं पांचे जो म सा wording आपके चुछ अच्छा जूता आपके इस को她 बना सकती हैं नहीं तो tik uponम ब।कर आपके बिगार सकती हैं अब आपके ऊपर अपने इस चाहते हो स्टाइल को ज्यादा स्पालीश हो कि या फिर बेक अध्यान अजीप से आप ले कर वीक या कीः जिखना हैं त्जाय शॉ भी भी अपने दिमांक से जाने मत देना अब यही सेम टिप अपलाई होता है हमारे style of fashion hack number 4 पे slim fit trouser क्यों क्योंकि यार आपके trousers आपकी पूरी symmetry बनाती है आपके पूरे शरीर का एक look बनाती है अब देख हमारा masculine trait क्या होता हमारा masculine physical appearance होता कैसा well nice and slim legs big broad shoulders narrow waist हमारा शरीर पूरा वी टेपर में होता है ताकि everything that there is on our शरीर get someone's attention to our face अगर हमने वह लुक पा ले हमारे style से या फिर हमारे training से workout से जहां से भी कर सकते हम then nothing like it that makes us so much more attractive and visually pleasing with the outside world अगर आपकी trouser आपके legs में अचे तरीके से fit हो रही है तो फिर आपको इस चीज़ के बार में ज्यादा सोचना नहीं पड़ेगा what are the few trousers that you may wear you ask well a black pant a black jeans a blue pant a blue jeans a medium wash jeans आपके tan khakis या tan chinos और एक white chinos these are six seven pants that I would want you to start with अब मैं नहीं चाहूंगा कि भाई आभी आभार में जाके सारे pant या jeans करीदो एक एक करके खरीदो आराम से water up बना water up खरीदा नहीं जाता water up बनाना पड़ता है टाइम लगता है मुझे छे-सात साल लगे मैं अभी भी बना रहा हूं अब पुछाए छे-सात महिना लगे लेकिन आपको एक-एक करके दीरे-दीर करके चीज अखरीद नहीं पड़ेगी अपने स्टाइल को थोड़ा और इंप्रूड करना पड़ेगा मगर आखरी स्टाइल और फैशन टिप नंबर पांच या स्टाइल और फैशन हैक नंबर पांच सारे बगिनर के लिए कि भई अब इसका मतलब यह नहीं कि भई पचास सें डाल लिया टोपी डाल ली जाकेट डाल लिया जाकेट के ऊपर चेन हाथ में छे घड़ियां पे छे चूड़ियां वह मत कर लेकिन कीपिट सिंपल एंड कीपिट क्लासिक दू नाट फगेट तो वेर अक्सेसरी इस राइट वे अगर बेल्ट पहन रहे हो इतना बड़ा बकल वाला बेल्ट मत पहनना मेक्शर यह बेल्ट मैचेस दे कलर अफ यह लेदर शू अगर आप लेदर शू पहन रहे हो तो नहीं पहन रहे हो तो नहीं पहन रहे हो तो फैबरिक यह कॉटन बेल्ट का बकल थोड़ा थोड़ा थो और आपको यह गडी है घर आपको आपको मैंनत करना पर गुछलम इस तो अगर आपको यह पर ब्रास्लेट में अपको लेकि snow beta मेरा स्टाइल केया महारा स्थाइल किर ख्लिक है अधिस यह बाहना का सूट पैन का टेंशन पाहूं और I don't have to accessorize my pink suit मैं कपड़ी इतने simple पैंता हूं का I have to add a bit more stylish flair I have to add a bit more stylish panas पर से थोड़ा सा असा masala type थोड़ा सा कुछ तो अजीब सा अच्छा सा add करके मुझे अपने style को फोड़ा stand out या फो stand office करना पड़ता है which is why I wear nice watch which is where I wear things like bracelet, chashma, aviators, jackets and all of that good things अगर आपने ट्राइन नी क्या एक बार ट्राइ करो tmbbasics.com, get one of these things by yourself and see you elevate your style quite instantly, quite easy, anyway ये थे मेरे 5 basic beginner style fashion hack या फैशन टिप्स अगर आपको ये वीडियो पसंदाया तो भई अगर आप चाहते हैं कि कोई और भी ये देखके कुछ नया सीखे तो ये वीडियो उनके साथ भी शेयर करो अगर आपने लाइक ने किया ये वीडियो तो यूटूब को पता ने चलेगा कि आपको अमारी वीडियो पसंद आती है तब को लाइक तो करना पड़ेगा आपको चानल को सब्स्राइब करना पड़ेगा इतना देख लिया तो भी लाइक और शेयर भी कर तो बिग डिल नो वरीज नो लॉस नो बड़ी इस अट फॉल्ट अब मैं जाता हूं बाकी सारे वीडियो बनाता हूं आपके लिए टीम बेसिक्स पर थोलों और काम करके सेकेंड अक्टोबर को आपको लांच लाके देता हूं ध्यान लखना ख्यार लखना जल्मिन मेरे नाए मैं अग्वर चाहरा थांक्स लोग पर वाचिंग मिलता हूं अगले में चैनल